प्रिय शिष्यों, साहित्य विमर्श चैनल में आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं हिंदी साहित्य के महान कवि JaishankarPrasad जी द्वारा रचित महाकाव्य कामायनी के श्रद्धा मनुसर्ग के दूसरे भाग का बहुत ही सरल रूप में व्याख्या करूंगा। आप लोग वीडियो के अंत तक मेरे साथ जुड़े रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य टच करें ताकि मेरे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। प्रिय शिष्यों, इसके पहले के वीडियो में प्रथम सात छंदों की व्याख्या मैंने की थी। इस वीडियो में उसके आगे आठवें छंद से मैं व्याख्या करूंगा, बताऊंगा उसके विषय में। सातवें छंद तक तो श्रद्धा और मनु का क्रमिक परिचय चलता है। परिचय के क्रम में ही श्रद्धा मनु से अपने बारे में बताते हुए ये कहती हैं कि भरा था मन में नव उत्साह, सीख लूं ललित कला का ज्ञान, इधर रह गंधर्वों के देश, पिता की हूँ प्यारी संतान। मैं अपने पिता की प्यारी संतान हूँ। मेरा मन नवीन उत्साह से परिपूर्ण था। मेरी प्रबल इच्छा थी कि मैं ललित कलाएं सीख लूँ और इसी उद्देश्य से ही इन दिनों मैं गंधर्व देश में निवास कर रही हूँ। यहाँ तक हो चुका था। अब आगे का जो छंद है, आठवां छंद, वो आप लोगों के स्क्रीन के सामने है, आप लोग ध्यान से देखें। दृष्टि जब जाती हिमगिरि ओर, प्रश्न करता मन अधिक अधीर, धरा की यह सिकुड़न भयभीत, आह कैसी है क्या है पीर। बढ़ा मन और चले ये पैर, शैल मालाओं का श्रृंगार, आँख की भूख मिटी यह देख, आह कितना सुंदर संभार। दृष्टि जब जाती हिमगिरि ओर, प्रश्न करता मन अधिक अधीर। इसमें श्रद्धा अपने विषय में बताती हैं मनु से परिचय के क्रम में ही कि दृष्टि मेरी जब हिमगिरि की ओर, हिमालय की ओर जाती है तो प्रश्न करता मन अधिक अधीर। अधीर का मतलब होता है अधैर्य, धैर्यहीन होकर के, कौतूहल बस मेरा मन बार बार यह प्रश्न करता है कि धरा की यह सिकुड़न भयभीत आह कैसी है। ये हमें ऐसा लगता है कि जैसे भयभीत होकर के यह धरा, ये पृथ्वी सिकुड़ गई हो और सिकुड़ करके वो ऊपर निकल गई हो। क्या है पीर, उसकी पीड़ा क्या है, उसकी वेदना क्या है। फिर से आप लोग व्याख्या देखें कि दृष्टि जब जाती हिमगिरि ओर, प्रश्न करता मन अधिक अधीर, धरा की यह सिकुड़न भयभीत आह कैसी है, क्या है पीर। श्रद्धा कहती हैं कि मेरी दृष्टि जब हिमालय की ओर जाती है तब मेरे मन में न जाने कितने ही तरह के प्रश्न उठने लगते हैं और मैं उनके उत्तर जानने के लिए बेचैन हो उठती हूँ। इतने विस्तृत क्षेत्र में फैली हुई धरती की सिकुड़न के रूप में इस पर्वत श्रृंखला का वास्तविक स्वरूप क्या है, इसकी आह कैसी है, आह कैसी क्या है पीर, इसकी आह कैसी है और इसकी पीड़ा कितनी गहरी है। अर्थात इन दुर्गम स्थलों पर रहने वाले लोगों का जीवन कितना कष्टप्रद और चुनौतियों से भरा हुआ होगा। ऐसे कितने ही प्रश्न मेरे मन में आते रहते हैं और मुझे व्याकुल करते रहते हैं। बढ़ा मन और चले ये पैर, और जब ये प्रश्न मन में बार बार आता है तो मेरा पैर अनायास ही इसकी ओर खींचे चले जाते हैं, बढ़ते चले जाते हैं। बढ़ा मन और चले ये पैर, शैल मालाओं का श्रृंगार, आँख की भूख मिटी यह देख, आह कितना सुंदर संभार। श्रद्धा अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए ये कहती हैं कि इन प्रश्नों का कोई समाधान न मिलने पर मेरा मन हिमालय के दर्शन को व्याकुल हो उठा और मेरे कदम अपने आप उस ओर चलने चल पड़े। शैलमालाओं का श्रृंगार, आँख की भूखी भूख मिटी यह देख, आह कितना सुंदर संभार। हिमाच्छादित गगनचुंबी जो पर्वत चोटियां हैं और उनके चारों ओर फैले ऊंचे ऊंचे हरे भरे वृक्षों के समूहों को देख करके, उनको देख करके मेरी आँखों की भूख शांत हो गई। आँख की भूख मिटी यह देख, आह कितना सुंदर संभार, कि कितना सुंदर सचमुच सौंदर्य संपन्नता का कितना अद्भुत दृश्य है यह है पूरी की पूरी पर्वत श्रृंखला। और अभी तक मन में न जाने कितने कितने प्रश्न आ रहे थे।
अब इसके आगे जो नौवां छंद है उसको आप देखें। यहाँ देख कुछ बलि का अन्न, भूत हित रत किसका यह दान, इधर कोई है अभी सजीव, हुआ ऐसा मन में अनुमान। मेरे मन में यह अनुमान हुआ। अब यहाँ पर पहला देखें बलि का अन्न। बलि का अन्न का मतलब होता है कि वह अन्न जो जीवों के कल्याणार्थ गृहस्थों द्वारा प्रतिदिन घर से बाहर रख दिया जाता है और भोजन के पहले भोजन के पहले उसको निकाल करके और उसको आज भी अग्रासन कहा जाता है। अग्रासन का मतलब अपने भोजन के पहले जो कुछ अन्न बाहर निकाल करके रख दिया जाता है उसे ही बलि का अन्न या अग्रासन कहते हैं। तो दे यहाँ देखा कुछ बलि का अन्न, भूत हित रत किसका यह दान। भूत हित रत का मतलब जीवों की भलाई के लिए। भूत हित रत, भूत का मतलब जीव, हित का मतलब भलाई, भलाई में लगे रहना, संलग्न रहना, रत रहना, हित रत, भूत हित रत, जीवों की भलाई में लीन रहना, किसका यह दान, यह किसका दान है जो यहाँ पर पड़ा हुआ है, इधर कोई है अभी सजीव। और ऐसा देख करके कि यहाँ पर अन्न किसी जीव की भलाई के लिए रखा गया है तो निश्चित रूप से यहाँ पर कोई न कोई सजीव ऐसा है, हुआ ऐसा मन में अनुमान, ऐसा मेरे मन में अनुमान होता है। अब इसकी पुनः एक बार व्याख्या देखें कि यहाँ देखा कुछ बलि का अन्न, भूत हित रत, जीवों की भलाई में लीन, किसका यह दान। इधर कोई है अभी सजीव, निश्चित रूप से यहाँ पर कोई सजीव है। ShraddhaManu से कहती हैं कि इस विराट हिमालय के दर्शन के लिए के दौरान इस स्थान पर पहुँचने पर जब मेरी दृष्टि सभी जीव जंतुओं के भरण पोषण हेतु प्रतिदिन अपने भोजन में से कुछ गृहस्थों द्वारा निकाले निकाला गया जो अन्न था उसके उस पर जब उनकी नज़र पड़ी तो मैंने यह सोचा कि यहाँ निश्चय ही कोई न कोई व्यक्ति निवास कर रहा है, अन्यथा इस वीरान क्षेत्र में दान का अन्न कहाँ से आता। मुझे इस विश्वास ने ही तुम तक पहुँचा दिया कि इस निर्जन क्षेत्र में कोई जीवित व्यक्ति अवश्य विद्यमान होगा और इसी कारण मैं आज तुम्हारे सामने हूँ। तपस्वी क्यों इतने हो क्लांत। क्लांत का मतलब होता है थका हुआ या दुखी।
हे तपस्वी, तुम इतने थके हुए क्यों हो, इतने दुखी क्यों हो? तपस्वी क्यों इतने हो क्लांत, वेदना का यह कैसा वेग, इतना वेदना, इतना करुणा, इतना दुख, ये कैसे है? आह तुम कितने अधिक हताश, बताओ यह कैसा उद्वेग। उद्वेग का मतलब होता है घबराहट, चिंता। हे तपस्वी, तुम्हारा, तुम्हारी चिंता क्या है, तुम्हारी घबराहट क्या है, तुम इतने हताश क्यों हो, मुझसे अपनी बात बताओ। फिर से व्याख्या देखें कि तपस्वी क्यों इतने हो क्लांत, इतने दुखी क्यों, वेदना का यह कैसा वेग, आह तुम कितने अधिक हताश, बताओ यह कैसा उद्वेग। श्रद्धा मन से पूछती हैं कि किंतु हे तपस्वी, आखिर किस कारण से तुम इतने दुखी और उदास हो? तुम्हारे मन में इतनी तीव्र पीड़ा, इतनी तीव्र वेदना, इतना कष्ट क्यों है? तुम्हारे निराश होने के पीछे क्या कारण है? तुम कितने अधिक हताश, तुम्हारे निराश होने के पीछे क्या कारण है? यह कैसी चिंता है जो तुम्हारे मन मस्तिष्क में लगातार विराजमान है? उसको मुझसे साझा करिए, मुझसे बताइए। अब दसवां छंद बहुत ही महत्वपूर्ण छंद है। दुख की पिछली रजनी बीत, विकसता सुख का नवल प्रभात, एक पर्दा यह झीना नील छिपाए है जिसमें सुख गात। जिसे तुम समझे हो अभिशाप, जगत की ज्वालाओं का मूल, ईस का वह रहस्य वरदान, कभी मत जाओ इसको भूल, कभी मत इसको जाओ भूल। दुख की पिछली रजनी बीत, विकसता सुख का नवल प्रभात। श्रद्धा मन को उदासी त्याग कर प्रसन्न चित्त और आशान्वित होकर जीने की प्रेरणा इसमें दे रही हैं और वो प्रेरित करते हुए कहती हैं कि दुख की पिछली रजनी बीत, जो दुख की रात है, रजनी का मतलब रात, दुख की पिछली रजनी बीत, विकसता सुख का नवल विकसित होता है, विकसता का मतलब विकसित होता है, सुख का नवल प्रभात, नवीन प्रभात, नया सवेरा विकसित होता है। दुख की रजनी के बीत जाने पर ही या उसके मध्य ही सुख का जो नवल प्रभात है, सुख का नया सवेरा है, वो विकसित होता है। एक पर्दा यह झीना नील छिपाए है जिसमें सुखगात, ये जो आ, काला काली रात की का झीना पर्दा है, इसी के अंदर ही सुख का नया सवेरा जो है अपने आप छिपा हुआ है, इसको समझने की आवश्यकता है। दुख, इसीलिए वो कहते हैं कि दुख की पिछली रजनी बीत, विकसता सुख का नवल प्रभात। अब फिर से एक बार देखें व्याख्या कि ShraddhaManu को प्रेरित करते हुए कहती हैं कि दुख के रात के ही मध्य या उसके बीत जाने पर सुख का नया सवेरा उदित होता है। जिस प्रकार प्रभात का प्रकाश अंधकार के महीन पर्दे में छिपा रहता है, उसी प्रकार सुख भी दुख के महीन आवरण में छिपा रहता है। कहने का यहाँ पर तात्पर्य ये है कि दुख का यह जो प्रभाव है ये अधिक अधिक देर तक टिकने वाला नहीं है और नई आशाओं को सजे सजोए हुए सुख का आगमन होकर के ही रहता है। और आगे कहती हैं कि जिसे तुम समझे हो अभिशाप, जिसे तुम अभिशाप समझे हो, अशुभ हो समझे हो, शाप समझे हो या अशुभ का कारण समझे हो, जगत की ज्वालाओं का मूल, वही तो जगत की ज्वालाओं का मूल है, वही तो सार है। ज्वाला का मतलब यहाँ आग या समस्या, ज्वाला का शाब्दिक अर्थ है आग, और यहाँ पर जो आया है उसका अर्थ हो जाएगा समस्या। तो जो तुम जिसको तुम दुख का कारण समझते हो, अभिशाप समझ रहे हो, वही समस्त ज्वालाओं का, वही समस्त समस्याओं का मूल है। ईश का वह रहस्य वरदान, कभी मत जाओ इसको भूल। यह ईश्वर का रहस्यमयी वरदान है और ये इस रहस्य को हम तुम आसानी से नहीं समझ सकते, लेकिन यह ईश्वर का दिया ही हुआ ही वरदान है और इसको तुम्हें भूलना नहीं चाहिए। जिसे तुम समझे हो अभिशाप, जगत की ज्वालाओं का मूल, ईश का वह रहस्य वरदान, कभी मत जाओ इसको भूल। फिर से देखें कि जिस दुख से परेशान होकर तुमने उसे अभिशाप मान लिया है और उसे ही सभी समस्याओं का कारण समझ बैठे हो, सभी ज्वालाओं का मूल समझ बैठे हो, वास्तव में वह दुख ईश्वर से हमें वरदान सदृश प्राप्त हुआ है। ईश का वह रहस्य वरदान, वह ईश्वर से हमें वरदान सदृश प्राप्त हुआ है, किंतु इस रहस्य को समझ पाना आसान नहीं। बावजूद इसके तुम्हें इस बात को हमेशा याद रखना चाहिए कि दुख रूपी वरदान ही मानव को सुख प्राप्त करने के लिए सदा प्रेरित करता रहता है। यही दुख सुख दुख सुख का विकास का सत्य, यही भूमा का मधुमय दान। इसमें आगे पंक्तियों में ये कहते हैं इस बात को कि यही ईश्वर का वरदान है, इसको हमें भूलना नहीं चाहिए।
अब ग्यारहवां छंद है कि लगे कहने मनु सहित विषाद, मधु मधुर मारुत से ये उच्छ्वास, अधिक उत्साह तरंग अबाध, उठाते मानस में सविलास। कहने लगे मनु सहित विषाद। अब जब सारी बातें ये श्रद्धा मनु से कहती हैं, उनको प्रेरित करने के लिए, उनको उत्साहित करने के लिए और उनमें नवीन ऊर्जा और उत्साह का संचार करने के लिए अपनी सारी बातें कहती हैं, उसके बाद भी मनु के अंदर जो विषाद है, करुणा है, वेदना है, वो पूरी तरह से दूर नहीं होता है। और विषाद के साथ, दुख के साथ लगे कहने मनु सहित विषाद, विषाद के साथ ही, दुख के साथ ही अपनी बात वो करते हैं और कहते हैं कि मधुर मारुत से ये उच्छ्वास, उच्छ्वास सांस के वा, के रूप में जो वायु का आना जाना होता है, यानी जो हम सांस लेते हैं वही उच्छ्वास होता है। श्रद्धा का जो उच्छ्वास है, सांस के रूप में वायु का आना जाना है, यानी वो जो कहती हैं, जो बोलती हैं, जो मधुर गुंजार है उनका, वो कैसा लगता है मन को? मधुर मारुत से, मधुर मारुत के समान, मधुर वायु के समान उनका उच्छ्वास लगता है। और उसी उनकी बोल और मधुर गुंजार के कारण ही अधिक उत्साह तरंग अबाध, उठाते मानस में सविलास। सविलास मतलब क्रीड़ा सहित, मानस का मतलब हृदय, उठाते मानस में सविलास। अब अर्थ देखें इसका कि श्रद्धा की बातों को सुनकर मनु दुख भरे शब्दों में कहते हैं कि शीतल मंद पवन की तरह सुखद प्रतीत होने वाले तुम्हारे ये उच्छ्वास, जो मीठी बोली है, जो आ, सांस के रूप में वायु का आना जाना है, इसका मतलब उनकी जो मधुर आवाज़ है, निश्चय ही आनंद प्रदान करने वाले और मन को सौंदर्य की अनुभूति से परिपूर्ण कर देने वाले हैं, न अधिक उत्साह तरंग अबाध, अधिक उत्साहित करने वाले हैं। इसके परिणाम स्वरूप मन में निरंतर ही उत्साह की तरंगें हिलोरे ले रही हैं। लेकिन उसके बाद भी मनु कहते हैं कि किंतु किंतु जीवन कितना निरुपाय, फिर भी यह कितना सच है और इस सच को भी नहीं झुटलाया जा सकता कि मनुष्य का जीवन विषाद से परिपूर्ण है और उसके सम्मुख विवश और असहाय है, निरुपाय है, कोई रास्ता उसके आगे नहीं है। किंतु जीवन का कितना निरुपाय, किंतु जीवन कितना निरुपाय लिया है देख नहीं संदेह, निराशा है जिसका परिणाम सफलता का वह कल्पित गेह। हम जीवन में अनेक सफलताओं की कामना करते हैं, लेकिन सच्चाई क्या है? सच्चाई तो ये है कि हमें उन सब का परिणाम एकमात्र निराशा के रूप में ही प्राप्त होता है। निराशा से भरे हुए, करुणा से भरे हुए मनु का मन, मनु का हृदय इस बात को कहता है कि जिस सफलता को लेकर के हम इतने उत्सुक होते हैं, इतने उत्साहित होते हैं, उस सफलता का परिणाम क्या होता है? उस सफलता का परिणाम निराशा के रूप में ही हमारे हाथ आता है और न जाने कितनी बार जीवन में मुझे हारना पड़ता है। इस छोटे से जीवन में हम अपनी विभिन्न चाहों की पूर्ति कभी नहीं कर पाते और एक दिन में हमें इस संसार, एक दिन हमें संसार छोड़ करके जाना पड़ता है। अतः कहा जा सकता है कि हमारा जीवन सफलता की कल्पनाओं का गेह है, सफलता का वह कल्पित गेह, सफलता की कल्पनाओं का घर है, ऐसा मनु का मानना है। अब आगे जब अपने दुख भरे शब्दों में मनु ये कहते हैं, तब श्रद्धा का क्या उत्तर होता है, क्या वो कहती हैं, यही इस अगले छंद में दिया गया है। कहा आगंतुक ने सस्नेह, कहा आगंतुक ने सस्नेह, अरे तुम इतने हुए अधीर, हार बैठे जीवन का दांव, जीतते मर कर जिसको वीर, तप नहीं केवल जीवन सत्य, करुण यह क्षणिक दीन अवसाद, तरल आकांक्षा से है भरा, सो रहा आशा का आह्लाद। तब श्रद्धा कहती हैं कि कहा आगंतुक ने, वो आगंतुक श्रद्धा ही हैं, श्रद्धा कहती हैं सस्नेह, स्नेहपूर्वक कहती हैं, अरे तुम इतने हुए अधीर, इतने अधीर हो गए, धैर्यहीन हो गए, हार बैठे जीवन का दांव, तुम तो अपने जीवन का दांव हार बैठे। ये एक मुहावरा है, लोकोक्ति है, दांव हारना। दांव हारना का मतलब असफल हो जाना। तुम जीवन का दांव हार गए, तुम असफल हो गए। जीतते मर कर जिसको वीर, जिसको वीर पुरुष, कर्म वीर पुरुष मर करके भी जीत लेते हैं, उस, उस दांव को तुम हार गए और इतना निराशा और करुणा से भर गए हो। फिर से देखें कि कहा आगंतुक ने सस्नेह, अरे तुम इतने हुए अधीर, इतने अधीर हो गए, हार बैठे जीवन का दांव, जीतते मर कर जिसको वीर। हे तपस्वी, तुमने धैर्य खो दिया है, अब तुम में उस सफलता को पाने की तीव्र उत्कंठा, आकांक्षा भी शेष नहीं है, जिसे वीर पुरुष अथक परिश्रम के बल पर प्राप्त करते हैं। क्योंकि साहसी और जो कर्मवीर होते हैं वो कर्मवीर बनने की जगह तुम इस समय निराश और हतोत्साहित हो गए हो, तुम्हें ऐसा नहीं होना चाहिए। अब आगे समझाते हुए ShraddhaManu से कहती हैं कि तप नहीं केवल जीवन सत्य, केवल तप करना ही जीवन का सत्य नहीं है और ना ही जीवन का यह एकमात्र ध्येय हो सकता है, उद्देश्य हो सकता है। करुण यह क्षणिक दीन अवसाद, ये जो करुण दीन दीनता है, अवसाद है, दुख है, दीनतापूर्ण अवसाद है, दुख है, करुणा है, यह क्षणिक है, यह ज़्यादा दिन टिकने वाला नहीं है। इसका यह निश्चित रूप से यह जल्दी ही समाप्त होता होगा, क्योंकि इसके पहले वाले ही छंद में वो कह चुकी थी कि दुख की पिछली रजनी बीत, विकसता सुख का नवल प्रभात। दुख के रजनी के बीत जाने पर ही विकसता सुख का नवल प्रभात, सुख का नवल प्रभात, नवीन प्रभात विकसित होता है। तब वो कहती हैं कि तप नहीं केवल जीवन सत्य, करुण यह क्षणिक दीन अवसाद। वास्तव में जो आ, केवल तपस्या को जीवन का ध्येय बनाना कदापि उचित नहीं है, क्योंकि बस यही एक जीवन का सत्य नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारे सत्य हैं जिसको मनुष्य को झेलना पड़ता है, समस्याओं से लड़ना पड़ता है, उससे जूझना पड़ता है और विजय प्राप्त करनी होती है। तुम जिस करुणा और दीनतापूर्ण दुख की स्थिति में जी रहे हो वह अविलंब ही समाप्त होने वाली है, वो क्षणिक है, वो ज़्यादा दिन टिकने वाली नहीं है। तरल आकांक्षा से है भरा, सो रहा आशा का आह्लाद। आह्लाद का मतलब होता है प्रसन्नता, खुशी। तुम्हारा जो, तुम्हारी जो खुशी है, जो प्रसन्नता है, वह सो रहा है। जबकि जीवन कैसा है? तरल आकांक्षा से है भरा। तरल आकांक्षा का मतलब प्रगति की चाह। तो जो जीवन है वो प्रगति की चाह से आगे बढ़ता है, प्रगति की इच्छा से आगे बढ़ता है। हमेशा व्यक्ति प्रगति की इच्छा रखता है और वो अपने सदमार्ग की तरफ अग्रसर होता रहता है। तब वो कहती हैं श्रद्धा कि तरल आकांक्षा, तरल आकांक्षा से है भरा, सो रहा आशा का आह्लाद। वास्तव में मानव जीवन आशा, उत्साह और खुशियों से परिपूर्ण है, बस आवश्यकता है उन्हें जगाने की। अतः हमें पूरे उत्साह के साथ आशान्वित होकर के जीना चाहिए, निराशा का दामन हमेशा के लिए छोड़ देना चाहिए, ऐसा ShraddhaManu से कहती हैं।
अब इस वीडियो का अंतिम जो छंद है इसमें, और बाकी अन्य जो छंद हैं बचे हुए वो तीसरे वीडियो में मैं दूंगा। अब देखें, प्रकृति के यौवन का श्रृंगार करेंगे कभी न बासी फूल, ये बार बार आप लोगों की परीक्षा में आता भी है और बहुत ही महत्वपूर्ण ये छंद है। प्रकृति के यौवन का श्रृंगार करेंगे कभी न बासी फूल, मिलेंगे वे जाकर अतिशीघ्र, आह उत्सुक है उनको धूल, आह उत्सुक है उनको धूल। प्रकृति के यौवन का श्रृंगार करेंगे कभी न बासी फूल। अब यहाँ पर श्रद्धा बासी फूल का उदाहरण देकर मनु के निराश मन में उत्साह भरने का प्रयास करती हैं और वो मनु को समझाते हुए कहती हैं कि जो प्रकृति की शोभा है वो कभी भी और उसके यौवन का श्रृंगार कभी भी बासी फूल नहीं करते हैं। हमेशा प्रकृति का श्रृंगार जो नवीन खिले हुए फूल होते हैं, सुगंधित सुवासित फूल होते हैं, वही प्रकृति का श्रृंगार करते हैं। मिलेंगे वे जाकर अतिशीघ्र, आह उत्सुक है उनको धूल। और जो बासी फूल होते हैं वो अतिशीघ्र ही जा कर के धूल में मिलने के लिए उत्सुक होते हैं, क्योंकि उनका गिरना ही उनकी नियति है। अंत में जा कर के वो धूल में ही मिल जाते हैं। कभी भी वो प्रकृति का श्रृंगार नहीं करते हैं, प्रकृति की सजावट नहीं करते हैं, प्रकृति की शोभा को नहीं बढ़ाते हैं। तब वो कहती हैं कि प्रकृति के यौवन का श्रृंगार करेंगे कभी न बासी फूल, मिलेंगे वे जाकर अतिशीघ्र, आह उत्सुक हैं उनको धूल। श्रद्धा निराश मनु को समझाते हुए कहती हैं कि प्रकृति की शोभा कभी बासी अथवा मुरझाए हुए फूल नहीं बढ़ाते हैं। जो फूल ताजे हों और खिले हुए हों उन्हीं की सुंदरता और खुशबू से चाहे वो उद्यान हो, चाहे वन हो और चाहे जीवन हो, उसी उसी से सुशोभित होते हैं। डाल से जो टूटे हुए फूल होते हैं वो तो बस उनका एक ही परिणाम होता है और वो है उनका धूल में मिलकर अपना अस्तित्व समाप्त कर लेना। अतः मानव मन को भी निराशा और अकर्मण्यता या आलस्य त्याग कर आशा और उद्यम के सहारे अपने जीवन को सार्थक बनाना चाहिए, न कि वेदना और करुणा में रह करके अपने इस मूल्यवान जीवन को खो देना चाहिए। ऐसा मनुष्य को कभी नहीं करना चाहिए। और यही बात श्रद्धा मनु के अंदर विश्वास जगाते हुए, उत्साह जगाते हुए अपनी बात कहती हैं। इस प्रकार से ये श्रद्धा मनु का दूसरा भाग समाप्त होता है और अगले वीडियो में पुनः चौदहवें छंद से लेकर के उन्नीसवें छंद तक मैं उसकी व्याख्या करूंगा। धन्यवाद।